यूनिक सी आइसक्रीम बनाएंगे। तो चलिए सबसे पहले बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ले लिए मैंने व्हिप क्रीम, तो इसको हम कर लेंगे अच्छी तरीके से व्हिप। तो व्हिप क्रीम हमारी अच्छी तरीके से व्हिप हो चुकी है और ये बिल्कुल चिल्ड होनी चाहिए। आप चाहें तो इसके नीचे आइस भी रख सकते हैं अगर आपकी अच्छी तरीके से व्हिप नहीं हो रही। अब दो तीन बूंदें हम वनीला एसेंस की डाल देंगे और फिर से इसको एक बार व्हिप कर लेंगे। तो क्रीम हमारी अच्छी तरीके से व्हिप हो गई है। अब इसके अंदर डालेंगे सबसे सीक्रेट चीज, यानी कि आज हम बना रहे हैं gulab jamun ice cream, जो मार्केट में सबसे ज्यादा वायरल है और मदर डेयरी की मिलती है। तो ये मैंने गुलाब जामुन के इस तरीके से छोटे-छोटे पीस कर लिए हैं। तो ये मैंने दो बड़े गुलाब जामुन लिए हैं। अब इसको हम इसमें अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। व्हिप क्रीम हमारी मीठी होती है और थोड़े गुलाब जामुन भी मीठे हैं, तो इसलिए इसके अंदर हम शुगर नहीं डालेंगे और इसको व्हिप नहीं करना है, यानी कि चम्मच से बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से हमें मिक्स करना है कि गुलाब जामुन हमारे इसके अंदर अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं। अब इसको करूंगी ट्रांसफर। तो ये कंटेनर ले लिया, इसके अंदर ये सारी व्हिप क्रीम जो हमने व्हिप करी है गुलाब जामुन के साथ, वो हम इसके अंदर ट्रांसफर कर देंगे। और फिर इसके बाद हम इस तरीके से इसके ऊपर ये गुलाब जामुन और रख देंगे। तो ये देखिए चार गुलाब जामुन रख दिए हैं और इसका ढक्कन बंद करके हम पांच से छह घंटे के लिए इसको फ्रीजर में जमाने के लिए रख देंगे। तो अब इसका ढक्कन हटाएंगे, पांच से छह घंटे हो चुके हैं। तो वाह, हमारी आइसक्रीम जमकर बिल्कुल तैयार है गुलाब जामुन। तो अब मैं इस तरीके से स्कूप से इसको निकाल लूंगी और इसको सर्विंग बोल में डाल दूंगी। तो हमारी यूनिक सी यानी gulab jamun ice cream बनकर बिल्कुल तैयार है। ऊपर से थोड़े से डाल देंगे हम इसके ऊपर आमंड यानी कि बादाम क्रश किए हुए। अगर आपको इसकी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।